एक और टेक्निक चीकाता हूं, बहुत ही जबरदस टेक्निक है हम लोग हर एक measure chord का relating to minor chord जानते हैं, यह सब को पता है, आपको भी पता होगा, सब लोग जानते होंगे, हर एक measure का relative minor chord होता है अब उस कैसे होता है, तो हर एक measure का six note जो होता है, उसका minor relative chord होता है ठीक है, अब इसको easy कैसे करने है, easy करने के लिए कि इदा देखो, c, d, e, f, g, a, b, c, यह सारे major code होगा, इसके minor code, अब minor code याद करने का इसी तरह का है, यहाँ एक लिखा हो है, a, b, c, d, e, f, g, अब जहां-जहां सार्प है, जैसी कि दिखो, यहाँ सार्प है, यहाँ सार्प है, तो आपको सबसे बहुत करने, यहाँ से c, d, e, f, g, a, b, c, लिखो, अब ठीक उसके बगले, a, b, c, d, e, f, g ल याद भी जल्दी हो जाएगा और प्रॉब्लम भी नहीं रहेगा